Modi और Shah के प्लान के आगे डूब गई Congress की नैया। सर्वे में फेल हो गया Congress की सरकार बनाने का सपना। आ गया सर्वे का वो रिपोर्ट जिसने Congress की नींद उड़ा दी और Modi के मास्टर प्लान से फिर से सरकार बनने वाली है। Karnataka में फिर Modi मंत्र लागू हुआ, फिर Modi का मैजिक चला, Modi ने फिर से Karnataka को अपना दीवाना बना दिया। जी हां, Karnataka विधानसभा चुनाव के प्रचार प्रसार के बीच में ही एक बड़ी रिपोर्ट सामने आई है जिसने राहुल और पूरी Congress की नींद उड़ा दी है। उधर Congress बजरंग दल और केरला स्टोरी पर घेरती रही, इधर bjp ने बड़ा दांव खेल दिया और Karnataka में भी अब एक बार फिर से अपना नाम करने जा रही है, अपना सरकार बनाने जा रही है। बताते चले कि एक सर्वे में bjp को 100 से ज्यादा सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं Congress की बात की जाए तो 80 से 85 सीटों पर सिमटने का अनुमान है। बताते चले कि इस वक्त Karnataka विधानसभा चुनाव का प्रचार प्रसार बड़े ही जोर शोर से चल रहा है, जिसमें bjp और Congress दोनों ने अपना पूरा दमखम झोंक दिया है। कई बड़े चुनावी वादे करते हुए फ्री की पूरी रेवड़ी लगा दी है, लेकिन bjp की लगातार बड़ी रैलियों से Congress पीछे रह गई है और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है Congress के पास कोई स्टार प्रचारक का ना होना। वहीं bjp ने Modi से लेकर योगी, amit shah और सभी नेताओं को इस चुनाव में झोंक दिया, जबरदस्त क्रेज बनाया और Modi योगी के रैलियों में भीड़ को देखकर आप यकीन भी नहीं कर सकते कि क्या ये साउथ भारत का ही दृश्य है या यूपी बिहार का, क्योंकि bjp के रैलियों में बड़ी भीड़ देखने को मिली। वहीं सर्वे में Congress की हार की सबसे बड़ी वजह बनी है अपने मैनिफेस्टो में बजरंग दल को बैन करना, जिसको लेकर Congress ने न सिर्फ Karnataka में ही नाक कटवाई बल्कि देश भर में खुद को एक बार फिर से हिंदू विरोधी पार्टी घोषित कर दी। देश भर में बजरंग दल के बैन करने वाले घोषणा पत्र पर जमकर बवाल हो रहा है और इसी वजह से Karnataka में भी हिंदू वोटर्स Congress से कटते नजर आ रहे हैं। वहीं हाल ही में रिलीज हुई द केरला स्टोरी पर भी Congress ने bjp सरकार को प्रोपेगेंडा के नाम से घेरा है, जिसमें हिंदुओं को मुस्लिम बनाकर धर्मांतरण बदलकर उनके साथ गलत किया जा रहा है, उन्हें आतंकवाद बनाया जा रहा है, यानी कि हिंदुओं के साथ जो केरला में चल रहा है उसकी सच्चाई दिखाई गई है। लेकिन उस पर भी Congress राजनीति कर रही है और Congress को मिर्ची लग गई है और विरोध जताने लगी है। कुल मिलाकर के bjp का टारगेट Karnataka में हिंदू वोटर्स पर निशाना साधना है और अपने मैनिफेस्टो में और तमाम तरह की घोषणाओं में भी उसने इस बात का जिक्र किया है। वहीं Congress की बात की जाए तो Congress ने बयान देकर खुद ही अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार ली है, जिसका खामियाजा भुगतना तय है। बताते चले कि Karnataka विधानसभा में कुल 224 सीट है, इनमें bjp को 100 से ज्यादा सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं 73 से 85 सीटें Congress को मिलने का अनुमान है। बाकी जेडीएस को 21 से 29 सीटें मिल सकती हैं और अन्य को 2 से 6 सीटें मिल सकती हैं। इसके साथ बताते चले कि Karnataka में 8 मई को चुनाव प्रचार समाप्त हो जाएगा और 10 मई को वोटिंग होगी। 13 मई को Karnataka की सभी सीटों के नतीजे सामने आ जाएंगे। लेकिन उससे पहले इस सर्वे ने फाइनल ओपिनियन पोल को खोलकर रख दिया है, जिससे पता चल गया कि आखिरकार Karnataka में किसका जादू चलने वाला है और कौन किसकी पसंद है। अगर सर्वे में मुख्यमंत्री के पसंद की बात की जाए तो सिद्धारमैया बयालीस फीसदी के साथ नंबर 1 पर है, बोम्मई इकतीस फीसदी के साथ, कुमार स्वामी इक्कीस फीसदी, डी के शिवकुमार तीन फीसदी। तो वैसे आपको क्या लगता है कि कौन जीतेगा, कौन हारेगा और किसकी कितनी सीट होगी? हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में दें।